हेलो स्टूडेंट्स तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ज्योग्राफी के चैप्टर वन के बारे में। लास्ट क्लास में हम लोग देखे थे कि आ, हमारे सैटेलाइट्स क्या होते हैं है ना? और फेजेज़ ऑफ़ the moon क्या होता है मून का जो अलग अलग हम लोग शेप देखते हैं आ, वो फेजेज़ ऑफ़ the moon है। तो इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग देख चुके हैं। आज हम लोगों को जानना है एस्टेरॉइड्स के बारे में कॉमेट्स के बारे में और मीटियोरॉइड्स के बारे में। तो सबसे पहले जानते हैं एस्टेरॉइड्स के बारे में। अगर हमारे सोलर सिस्टम की अगर बात करें तो सोलर सिस्टम में बहुत सारे ऐसे पत्थर हैं बड़े बड़े पत्थर जो कि प्लैनेट्स के टुकड़े हैं, यानी बड़े और बहुत सारे प्लैनेट्स हैं जो कि जिनके टुकड़े हैं, ठीक है। ऐसे हमारे सोलर सिस्टम में टोटल एट प्लैनेट्स हैं, है ना। लेकिन इसके अलावा हज़ारों प्लैनेट्स के छोटे छोटे टुकड़े जो कि बड़े बड़े पत्थरों के आकार के नज़र आते हैं वो स्पेस में मौजूद हैं और इन पत्थरों को ही हम लोग एस्टेरॉइड्स या प्लैनेटॉइड्स के नाम से जानते हैं, ठीक है। आ, हमारे जो इनर प्लैनेट और आउटर प्लैनेट के बीच एक जो है वो क्या बेल्ट सा बना हुआ है। अगर हमारे इनर प्लैनेट और आउटर प्लैनेट्स की बात करें तो इनर प्लैनेट में जो लास्ट प्लैनेट है जैसे मार्स है और आउटर प्लैनेट का फ़र्स्ट प्लैनेट है जुपिटर है, इन दोनों प्लैनेट्स के बीच एक एस्टेरॉइड बेल्ट है जिसमें बड़े बड़े पत्थरों की बहुत सारी जो है श्रृंखला मौजूद है। और इन एस्टेरॉइड्स में एक एस्टेरॉइड जिसका नाम है Ceres, C E R E S, Ceres, वो सबसे पहला एस्टेरॉइड है जो खोजा गया था और ये सबसे बड़ा एस्टेरॉइड है, ठीक है। ये तकरीबन प्लैनेट जैसा नज़र तो आता है लेकिन ये एक्चुअली में प्लैनेट नहीं है। आ, ऐसा माना जाता था शुरुआत में कि ये जो एस्टेरॉइड्स हैं ये हम लोगों को अंतरिक्ष में यात्रा करने में मुश्किल खड़ी करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है, ये अपने पोजीशन पर फिक्स हैं और अगर इनमें हम लोग इंटर करते हैं या फिर एस्टेरॉइड से टकराते हैं तब जाकर हम लोगों को समस्या होगी। और ऐसे नॉर्मली अपने पोजीशन पर फिक्स होते हैं, इसीलिए एस्टेरॉइड से हम लोगों को कोई समस्या नहीं है। लेकिन ये जो एस्टेरॉइड्स है ये स्पेस का एक बहुत बड़ा हिस्सा कवर किए हुए हैं, यानी अंतरिक्ष में एक बहुत बड़ा इलाका एस्टेरॉइड्स का है और वो इलाका कहाँ है? मार्स और जुपिटर के बीच। जो मार्स हमारा लास्ट इनर प्लैनेट है और जुपिटर जो हमारा फर्स्ट आउटर प्लैनेट है, उसके बीच का जो तुम्हारा स्पेस है वहाँ पर एस्टेरॉइड्स की एक बड़ी सी बेल्ट मौजूद है। इसके बाद देखिए, इसके बाद है हमारा कॉमेट्स। अगर कॉमेट्स की बात करें तो जो हेवनली बॉडीज़ का जो पूरा लिस्ट है, यानी कि वैसे बॉडीज़ जो आसमान में चमकते हैं, उसमें कॉमेट्स जो है कि एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है, है ना। अगर कॉमेट्स की अगर बात करें तो शुरुआत में कॉमेट्स को बहुत डर के देखा जाता था, क्योंकि देखिए अचानक जो है कि आसमान में एक चमकती हुई चीज़ गुजरेगी तो हमारे लिए एक नई बात होगी या नहीं।
और पुराने ज़माने में जो लोग हैं उनके लिए तो बिल्कुल ही ये नई चीज़ थी। अब हमारे पास तकनीक है तो हम देख पाते हैं कि अंतरिक्ष में क्या चल रहा है, लेकिन पुराने ज़माने में तकनीक तो हुआ नहीं करती थी। तो इंसानों के लिए ये एक बहुत जो है वो क्या है, डराने वाली चीज़ थी आसमान में गुजरता हुआ कॉमेट। ठीक है, अगर कॉमेट्स की बात करें तो कॉमेट्स का जो निर्माण है वो कैसे होता है, आइस पार्टिकल से होता है, यानी कि वो बर्फ़ के पार्टिकल से बनता है और उसमें गैसेस भी जो है वो क्या मौजूद होते हैं। और जैसे सन का चक्कर सारे प्लैनेट्स लगा रहे हैं, वैसे ही कॉमेट भी क्या करता है, सन का चक्कर लगाता है। और अगर एक अच्छा कॉमेट है, बढ़िया डेवलप्ड कॉमेट है, तो वो हमेशा जो है वो क्या सन से दूसरी तरफ होता है। और इसका जो हेड है, यानी कि जो इसको आगे वाला हिस्सा है वो बहुत चमकता है और पीछे वाला हिस्सा एक टेल के जैसा, एक पूंछ के जैसा नज़र आता है। इसीलिए ये जो है वो क्या है, बहुत अलग से शेप का होता है, है ना। कॉमेट्स को कई साल लगते हैं एक बार सूरज का चक्कर लगाने में, और बहुत सारे कॉमेट्स हमारे स्पेस में मौजूद हैं, जिसमें से एक कॉमेट जो सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है वो हमारा है हेलीज कॉमेट। ठीक है, और हेलीज कॉमेट को जो है वो क्या सेवेंटी सिक्स ईयर्स का समय लगता है एक बार सूर्य का चक्कर लगाने में। हम लोग उसको सेवेंटी सिक्स ईयर्स में एक बार आ, इस, आ, देख सकते हैं। ठीक है, आ, इसके बाद हम लोगों को जानना है मीटियोरॉइड्स के बारे में। आ, अगर मीटियोरॉइड्स की बात करें तो मीटियोरॉइड्स क्या हैं, पत्थर के वो टुकड़े हैं जो कि सन का चक्कर लगा रहे हैं, है ना। मीटियोरॉइड्स को ही हम लोग शूटिंग स्टार यानी टूटता हुआ तारा भी कहते हैं, क्योंकि अगर कोई भी मीटियोरॉइड धरती के कक्षे में आ गया, यानी कि धरती के रीजन के अंदर एंटर कर गया, तो धरती का जो एटमॉस्फेयर है, धरती में जो गैसेज हैं हमारे हवा में, वो उस मीटियोराइट को क्या कर देते हैं, जला देते हैं। और जब जलता है तो ये शाइन करता है, चमकता है, और चमकता है तो एक रोशनी सी नज़र आती है, और इसी को हम लोग जो है क्या टूटता हुआ तारा कहते हैं। देखिए तारा जो हम लोग कहते हैं कि तारा टूट रहा है, तो तारा क्या है, तारा तो एक गैस का गोला है, वो कैसे टूटेगा? लेकिन एक्चुअली में जो टूटता हुआ तारा होता है वो क्या होता है, मीटियोरॉइड्स होता है। और वो मीटियोरॉइड्स अगर हमारे धरती के कक्षे में आ गए, धरती के रीजन में आ गए, धरती के इलाके में इंटर कर गए, तो जो हमारे धरती का जो एटमॉस्फेयर है वो उसको जला देता है। और जब कोई भी चीज़ जलती है तो उसमें से रोशनी निकलती है ना, तो वैसे ही जो है वो क्या, जब पत्थर के टुकड़े जलते हैं आसमान में तो उसमें से रोशनी निकलती है, और वही रोशनी हम लोगों को शूटिंग स्टार यानी टूटते हुए तारे के फॉर्म में नज़र आती है। ठीक है, और अगर ये जो तुम्हारा मीटियोराइट है या धरती के धरती के एटमॉस्फेयर में जल नहीं पाया अगर पूरी तरीके से, तो धरती पर गिर जाता है और धरती पर ये काफ़ी नुकसान कर सकता है, बड़े-बड़े गड्ढों का निर्माण ये कर सकता है। क्योंकि देखिए जो अंतरिक्ष में जो छोटे पत्थर हैं वो एक्चुअली हमारे हिसाब से हम लोगों को लगता है तस्वीर में छोटे हैं, लेकिन वो काफ़ी बड़े हैं, एक शहर और एक बड़े से देश के साइज़ के हो सकते हैं। तो अगर वो कहीं पर गिरते हैं तो जो है वो क्या, उसे काफ़ी गड्ढों का निर्माण हो सकता है। ठीक है, तो जो मीटियोर फ्रेगमेंट्स हैं, मीटियोर के बचे खुचे हिस्से हैं जो ज़मीन पर गिर जाते हैं, उसको हम लोग मीटियोरॉइड्स कहते हैं। और मीटियोराइट क्या करता है, एक बड़ा गड्ढा तक बना सकता है और एक बड़ा गड्ढा मीटियोराइट के द्वारा बनाया गया हम लोग अमेरिका में, यूएसए में देख सकते हैं, जो कि एरिजोना में है है ना। पचास हज़ार साल पहले वो मीटियोराइट वहाँ पर गिरा था। तो अगर बात करें इस चैप्टर की, तो इस चैप्टर को अगर एक समरी वाइज हम लोग देखें तो हम लोग क्या देख चुके हैं इस चैप्टर में कि हमारा जो सन है, हमारा जो स्टार है, हमारे जो प्लैनेट्स हैं, है ना, ये जितने भी हेवनली बॉडीज़ हैं ये हमारे यूनिवर्स का हिस्सा हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग क्या देखें हैं कि हमारे जो स्टार्स हैं वो एक फिगर जैसा, पैटर्न जैसा बनाते हैं, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, कॉन्स्टिलेशन के नाम से जानते हैं, है ना। इसके अलावा गैलेक्सीज़ की अगर बात करें तो गैलेक्सीज़ जो है वो क्या है, हज़ारों लाखों करोड़ों तारों का समूह है, ठीक है। आ, साथ ही इसके बाद जो हम लोग इस चैप्टर में और सीखे हैं वो क्या सीखे हैं कि हमारे सोलर सिस्टम में कौन-कौन है, सन है और आठ प्लैनेट्स का, आठ प्लैनेट्स का एक पूरा ग्रुप है, सैटेलाइट्स है, हज़ारों एस्टेरॉइड्स हैं, है ना, मीटियोरॉइड्स हैं, कॉमेट्स हैं हमारे, है ना। इसके अलावा हम लोग क्या सीखे इस चैप्टर में कि जो सन है वो एक स्टार है और हमारे सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा प्लैनेट है, सबसे बड़ा जो ऑब्जेक्ट है वो हमारे सोलर सिस्टम है वो हमारा सन है। अर्थ की अगर बात करें तो अर्थ क्या है, थर्ड पोजीशन पे है सन से और ये सबसे खास प्लेनेट है। खास प्लेनेट क्यों है? क्योंकि यहाँ पर लाइफ एग्जिस्ट करती है, ठीक है। इसके अलावा मून की अगर बात करें तो मून एक सैटेलाइट है जो कि धरती का चक्कर लगा रहा है, है ना। और साथ ही हम लोग और क्या देखें, मीटियोर्स, मीटियोराइट्स के बारे में। मीटियोर्स वो पत्थर और डस्ट पार्टिकल से बनते हैं जो कि स्पेस में मौजूद हैं और अगर अर्थ के एटमॉस्फेयर में आते हैं तो हम लोगों को एक्सपीरियंस उसको हम लोग कर पाते हैं, ठीक है। इसके अलावा हम लोग क्या देखें कि शूटिंग स्टार किसको कहते हैं, तो शूटिंग स्टार हम लोग किसको कहते हैं, मीटियोराइट्स को कहते हैं, है ना। आ, इसके अलावा अगर बा, बात करें प्लैनेट्स की तो सबसे नज़दीकी प्लैनेट कौन सा है हमारा सन से? पहला प्लैनेट जो है वो है मर्क्यूरी, वो सबसे नज़दीकी है, है ना। कौन सा प्लैनेट ऐसा है जो ड्वार्फ प्लैनेट, जिसको अप प्लैनेट नहीं कहा जाता लेकिन पहले प्लैनेट कहा जाता था, तो प्लूटो, है ना, वो प्लैनेट है जो पहले कहा जाता था प्लैनेट, लेकिन अब उसको प्लैनेट नहीं कहते हैं, है ना। इसके अलावा हम लोग ये भी देखे थे कि कुछ स्टार्स ऐसे हैं जो पुराने ज़माने में लोगों को डायरेक्शन के बारे में पता करने में सहायता करते थे, जैसे पोल स्टार जो नॉर्थ डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता था, है ना। जितने भी प्लैनेट्स हैं वो सन का चक्कर लगाते हैं कौन से पाथ में, तो वो लगाते हैं इलिप्टिकल पाथ में, है ना। और अलग-अलग प्लैनेट्स का अलग-अलग नाम है, जिसमें हमारे अर्थ को ब्लू प्लैनेट कहते हैं, उसके बाद हमारे मार्स को रेड प्लैनेट कहते हैं, है ना। और हम लोग देखें मार्स और जुपिटर के बीच का जो बेल्ट है वो बेल्ट कौन सा है, एस्टेरॉयड बेल्ट, ठीक है। तो ये जो है वो कि अलग-अलग बातें इस चैप्टर में दी गई हैं, आप लोग इस चैप्टर को एक बार पढ़िए और ऑब्जेक्टिव्स को बनाने का फिर प्रयास कीजिए।